आज हम बात करेंगे एचआईवी पॉजिटिव शादी, सुखी दाम्पत्य जीवन और बच्चे के बारे में। आप क्या जानेंगे? क्या hiv positive शादी कर सकता है? एचआईवी पॉजिटिव किससे शादी कर सकता है? सिर्फ पॉजिटिव से या सिर्फ नेगेटिव से या दोनों में से किसी से भी? पार्टनर कैसे पाए? क्या पति पत्नी में एक एचआईवी पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव हो सकता है? क्या पति पत्नी में किसी एक एचआईवी पॉजिटिव आए तो सुरक्षित जातीय संबंध मुमकिन है? क्या पति पत्नी में किसी एक या दोनों को एचआईवी पॉजिटिव आए तो एचआईवी मुक्त बच्चा करना शक्य है? सबसे पहले देखते हैं, क्या एचआईवी पॉजिटिव इंसान शादी कर सकता है? तो इसका जवाब है हाँ, एचआईवी पॉजिटिव इंसान भी शादी कर सकता है। क्या दो एचआईवी पॉजिटिव इंसान शादी कर सकते हैं? हाँ, यदि दोनों इंसान एचआईवी पॉजिटिव है तब भी वो शादी कर सकते हैं, जिसको concordant कपल के नाम से जाना जाता है। एचआईवी पॉजिटिव पार्टनर कैसे पाए? यदि आप एचआईवी पॉजिटिव हो और आपको एचआईवी पॉजिटिव पार्टनर्स चाहिए तो आप उसके लिए आपके एचआईवी डॉक्टर से बात कर सकते हो कि डॉक्टर्स को पता भी हो सकता है कि आपके लायक दूसरा पार्टनर्स पात्र कौन है, या आपके क्लिनिक या तो एआरटी सेंटर से जुड़े एनजीओ या अन्य संस्था का संपर्क कर सकते हो, या वेबसाइट है free HIV matrimonial website W W W dot positive Saathi dot com. वहाँ पर आप बिना कोई भी चार्ज रजिस्ट्रेशन करा कर आप अपना पार्टनर ढूंढने का प्रयत्न कर सकते हो। क्या एचआईवी पॉजिटिव इंसान एचआईवी नेगेटिव इंसान से शादी कर सकता है? हाँ, एचआईवी पॉजिटिव इंसान भी एचआईवी नेगेटिव व्यक्ति से शादी कर सकता है, लेकिन आप शादी का रिश्ता तय करो शादी करो या वो किसी व्यक्ति के साथ जातीय संबंध रचाओ, तो आपको अपने उससे पहले आपको अपना एचआईवी पॉजिटिव का स्टेटस सामने वालों को बताना है। आप अपना एचआईवी पॉजिटिव का स्टेटस छुपाकर किसी भी व्यक्ति के साथ रिश्ता तय नहीं कर सकते, शादी तय नहीं कर सकते और जातीय संबंध नहीं रच सकते, वरना सामने वाला इंसान आपके खिलाफ भी केस भी कर सकता है, क्योंकि आपने आपको पता होने के बावजूद भी सामने वाला इंसान को इन्फेक्शंस हो सकता है उस खतरे में रखा है। तो आप शादी कर सकते हो, लेकिन छुपा के नहीं। आपको आपका स्टेटस सामने वाले इंसान को बताना है। क्या पति पत्नी में किसी एक एचआईवी पॉजिटिव और दूसरा पार्टनर नेगेटिव हो सकता है? मुझे काफ़ी बार लोग पूछते हैं कि सर, मेरा पति या मेरा पत्नी का रिपोर्ट तो नेगेटिव है और मेरा पॉजिटिव है, या तो उसका पॉजिटिव है और मेरा नेगेटिव है, तो ऐसे कैसे हो सकता है कि हम दोनों में से किसी एक का पॉजिटिव है और एक का नेगेटिव है? लेकिन हाँ, ये हो सकता है, ये बहुत ही आम बात है और 50% कपलों में ऐसा ही देखने को मिलता है कि एक पार्टनर पॉजिटिव और दूसरा पार्टनर नेगेटिव है, जिसको एचआईवी serodiscordant कपल भी बोला जाता है या तो मिक्स स्टेटस कपल भी जाना जाता है। अब ऐसा क्यों होता है कि एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है? आमतौर पर लोग ऐसा ही मानते हैं कि हमेशा एक पार्टनर पॉजिटिव तो दूसरे को एचआईवी हो ही गया होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। बिना कॉन्डोम भी हस्बैंड वाइफ के बीच में यदि सेक्सुअल रिलेशनशिप बनते हैं और एक पार्टनर पॉजिटिव है, तब भी ज़रूरी नहीं है कि एचआईवी हर बार संबंध रखने के टाइम पे एचआईवी एक इंसान में से दूसरे इंसान में जाता है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। एक इंसान में से दूसरे इंसान में जाने की संभावना होती है, तो सामने वाला इंसान पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। और ये एचआईवी ट्रांसमिट होने का जो रिस्क है वो काफ़ी चीज़ों पर आधारित होता है। उनमें एक चीज़ है एचआईवी वायरल लोड। यदि वायरल लोड ज़्यादा है तो एचआईवी ट्रांसमिट होने की संभावना ज़्यादा है और वायरल लोड कम है तो एचआईवी ट्रांसमिट होने की संभावना कम है।
क्या पति पत्नी में किसी एक एचआईवी पॉजिटिव आए तो सुरक्षित सेक्स शक्य है? हाँ, यदि ऐसा हो तब भी मीन्स के दो पति पत्नी के बीच में या तो दो पार्टनर के बीच में सुरक्षित सेक्स शक्य है। जो पॉजिटिव है उसको अपनी हमेशा जो एआरटी की दवाई है उसको हर रोज़ दवाई खाना है, कभी दवाई को छोड़ना नहीं है। अपने डॉक्टर्स को रेगुलरली मिलना है और अपना जो भी हर छः महीने या हर साल पर जो रिपोर्ट्स कराने हैं वो रिपोर्ट कराते रहना है। और नेगेटिव पार्टनर से उसको ध्यान रखना है कि वो फिर भी मीन्स की ज़रूरत ना मीन्स आपको बच्चे प्लानिंग नहीं करना हो तो आप कॉन्डोम का इस्तेमाल करें। और फिर भी जब एचआईवी का वायरल लोड कम हो जाएगा तो आपको एचआईवी होने की संभावना नहीं है। 200 से कम होने पर आपको एचआईवी होने की संभावना नहीं है। फिर भी आपको डर लग रहा हो तो आप प्री एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस के बारे में सोच सकते हो। क्या दोनों पार्टनर को एचआईवी हो तो कॉन्डोम का इस्तेमाल करना ज़रूरी है? ज़्यादातर लोग ऐसा मानते हैं कि दोनों पार्टनर्स को एचआईवी है तो कॉन्डोम का इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यह एक गलत फहमी है। दोनों पार्टनर को एचआईवी हो तब भी कॉन्डोम का इस्तेमाल करना ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है कि दोनों पार्टनर्स के अंदर अलग किस्म के वायरस हो। हो सकता है कि अलग किस्म की दवाई काम करे ऐसे वायरस हो। हो सकता है कि उसका ड्रग से रेजिस्टेंस अलग अलग किस्म का हो सकता है। वायरस की मात्रा दोनों में अलग अलग हो और एचआईवी है तो ऐसा भी हो सकता है कि अब हमको एचआईवी से डरने की ज़रूरत नहीं, लेकिन आपको दूसरे भी और बीमारी, जिस तरह से एचआईवी एक प्रकार का गुप्त रोग है, उसी तरह से और भी गुप्त रोग हो सकते हैं, इसीलिए भी आपको कॉन्डोम इस्तेमाल करना ज़रूरी है। और अनचाही प्रेगनेंसी को रोकने के लिए भी कॉन्डोम का इस्तेमाल करना ज़रूरी है। इसीलिए दोनों पार्टनर को यदि एचआईवी हो तब भी कॉन्डोम का इस्तेमाल करना चाहिए। सुखी दाम्पत्य जीवन में वायरल लोड का महत्व क्या होता है? यदि एक पार्टनर पॉजिटिव या नेगेटिव है या तो दोनों पॉजिटिव है, तब भी उसके बीच में सुरक्षित सेक्स संबंध शक्य है। उसके लिए जिस इंसान को एचआईवी पॉजिटिव है उसको ठीक से दवाई खाना है। दवाई खाने से वायरल लोड की संख्या 200 से कम हो जाएगी और जब तक वायरल लोड की संख्या 200 से कम रहेगी तब तक सामने वाले इंसान को एचआईवी का वायरस जाने का कोई खतरा नहीं रहता है।
इसीलिए ये किस आधार पर स्टडी हुआ था? एक पार्टनर स्टडी नाम का स्टडी हुआ था, अभ्यास हुआ था, जिसमें ट्रिपल एट couples को पार्टिसिपेट किया था, जिसमें एक पार्टनर पॉजिटिव था और एक पार्टनर नेगेटिव था। जो पॉजिटिव पार्टनर्स था वो नियमित दवाई खा रहा था और उसका वायरल लोड की संख्या 200 से कम थी। चार साल तक ये अभ्यास चला और इन पार्टनरों के बीच में बिना कॉन्डम शारीरिक संबंध हुआ। तो कुल मिलाकर 58,000 टाइम बिना कॉन्डम सेक्स हुआ। तब भी अभ्यास के अंत तक उसके बाद जब रिजल्ट आया तब एक भी नेगेटिव पार्टनर्स को एचआईवी नहीं हुआ था। तो ये पार्टनर स्टडी का यहाँ पर क्या अहमियत है? यहाँ पर सिर्फ कहने का मतलब ये है कि यदि एचआईवी एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, वो बच्चा चाहते हैं तो आप कुछ समय तक के लिए कॉन्डम का इस्तेमाल नहीं करोगे बच्चा पाने के लिए, तो भी सामने वाले पार्टनर्स को कोई खतरा नहीं है। और काफ़ी बार ऐसा होता है कि पति पत्नी में से एक कोई एचआईवी होता है और एक को नहीं होता, तो उस सामने वाले नेगेटिव पार्टनर्स को बहुत डर लगता है, उसको ऐसा भी लगता है कि कॉन्डम इस्तेमाल करने के बावजूद भी डर लगता है। तो फिर यहाँ पर मान लो कभी कभार कॉन्डम स्लिप हो गया, फट भी गया, तब भी आपको डर ज़रूरत नहीं है। जब जो यदि आपका वायरल पार्टनर्स का वायरल लोड 200 से कम हो तो यहाँ पर बच्चा पाने के लिए ये पार्टनर स्टडी आपको इसे समझने के लिए काम आएगा। और आपको डर, यदि एक पार्टनर पॉजिटिव या नेगेटिव है तो आपको डर, डर कम करने के लिए पार्टनर स्टडी यहाँ पर आपको समझने के लिए ज़रूरत है। अब एचआईवी पॉजिटिव पार्टनर्स को लिए दवाई की, कि, आ, किस तरह से ध्यान रखना है। यदि आपने अभी तक दवाई चालू नहीं किया है तो जल्द से जल्द अपनी दवाई चालू करें। कभी भी अपनी दवाई खाना न भूलें। अपनी दवाई डोज में अपने आप कोई बदलाव ना करें। बीच में कभी भी अपनी दवाई को बंद ना करें और दवाई ख़त्म होने से पाँच से दस दिन पहले ही अपने डॉक्टर से दवाई ले लें। यदि आप इस तरह का इसका ख्याल रखेंगे तो आपका वायरल लोड की संख्या लाखों में होगी, तब भी वो कुछ समय बाद वो ना के बराबर 200 से कम हो जाएगी, या तो टारगेट नॉट डिटेक्टेड आएगा या तो नॉट डिटेक्टेड आएगा। तो उसके बाद आपके पार्टनर्स को एचआईवी होने का कोई खतरा नहीं है। और उसके बाद यदि आप प्रेगनेंसी प्लानिंग करना चाहते हो तब भी मीन्स के आपके बच्चे में आपके पेट के अंदर से एचआईवी वायरस ट्रांसमिट होने का कोई खतरा नहीं रहेगा और ना तो कोई डिलीवरी के टाइम बच्चे को एचआईवी होने का कोई खतरा रहेगा। अब एक और चीज़ होती है प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस।
आ, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उसको ऐसा फिर भी डर लगता है, सब सब कुछ जानने के बावजूद भी उसको जो नेगेटिव पार्टनर से उसको डर लगा रहता है कि मुझे एचआईवी हो जाएगा, तो इसके वो लोग सेक्सुअल रिलेशनशिप से दूर रहते हैं या तो प्रेगनेंसी प्लानिंग करने के लिए डरते हैं। तो आपको यदि एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन चाहिए तो फिर इसके अलावा भी आप ये प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस मेडिसिन ले सकते हो। इसका मतलब ये होता है कि ये मेडिसिन जो नेगेटिव लोग हैं उन लोगों को लेना है और जिसको एचआईवी होने का खतरा होता है अपने पार्टनर से और वायरल लोड से उसको कम होने के बावजूद भी उसको डर लगता है, तो ये प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस जिसमें हर रोज़ की एक गोली खानी होती है, एक गोली के अंदर दो किस्म की दवाई आती है। ये आपको एक्सपोजर से सात दिन पहले चालू करना है और जब तक आपका एक्सपोजर, मान लो कि बच्चा प्लानिंग कर रहे हो तो जब तक बच्चा ना हो जाए तब तक, और आखिरी एक्सपोजर से सात दिन बाद तक भी आपको खाना है। तो आप सेक्स करो या नहीं करो, लेकिन आपको प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस हर रोज़ लेने की ज़रूरत होती है। और ज़्यादा जानकारी के लिए कॉर्न कॉर्नर पे बताए आई बटन्स को क्लिक कर कर आप प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस के बारे में जान सकते हो। क्या पति पत्नी में किसी एक या दोनों को एचआईवी पॉजिटिव आए तो बच्चा हो सकता है, एचआईवी मुक्त बच्चा हो सकता है? तो इसका जवाब है हाँ। आप एक या दोनों को भी एचआईवी पॉजिटिव हो तब भी एचआईवी मुक्त बच्चा पाना पॉसिबल है। इसके बारे में हमारा पूरा एक वीडियो बना हुआ बनाया हुआ है, वो आप इस कोने में आई बटन्स को क्लिक कर कर उस वीडियो को देख सकते हो। इसमें आपको डिलीवरी कौन से किस्म की कराने की ज़रूरत है, नॉर्मल या तो सिजेरियन, दूध कैसा पिलाना है, सिर्फ माँ का या सिर्फ ऊपर का, बच्चे को दवाई के बारे में और लेबोरेटरी के बारे में ज़रूरी जानकारी, ये सभी चीज़ें आपको उस वीडियो में मिल जाएगी। अब इलाज ना कराने पर एचआईवी पॉजिटिव माता से बच्चे को एचआईवी हो ही जाता है ऐसा नहीं होता। होने का कुछ जोखिम होता है, कुछ संभावना होती है। जब बच्चा पेट के अंदर है तब पाँच से दस फीसदी रिस्क होता है। ये यहाँ पर जो नंबर्स है वो इलाज ना कराने पर है। जब इलाज कराते हैं तो ये सभी संभावना को जोड़ के भी उसकी एचआईवी बच्चे को एचआईवी आने की संभावना एक फीसदी से भी कम हो जाती है थियोरेटिकली और प्रैक्टिकली हम कोई बच्चे में एचआईवी आया आता है ऐसा देखते नहीं है, ऐसा हमको देखने को नहीं मिलता है। डिलीवरी की डिलीवरी के टाइम पे बच्चे को होने की संभावना 10 से 15 फीसदी और दूध पिलाने से बच्चे को एचआईवी आने की संभावना 5 से 20 फीसदी होती है। लेकिन जब आप दवा एआरटी के ट्रीटमेंट लेते हो तो ये संभावना ज़ीरो के नज़दीक पहुंच जाती है, एक से भी कम हो जाती है। क्या शादी से पहले एचआईवी का रिपोर्ट कराना चाहिए, प्री मैरिटल चेकअप कराना चाहिए? ये यदि हम आज इस जागरूकता बढ़ाए और हर कोई इस किस्म का टेस्ट कराए तो शादी से पहले ही आपको स्टेटस का पता चल जाएगा, तो शादी के बाद होने वाली प्रॉब्लम्स को हम कम कर सकते हैं।
और क्या शादी से पहले कौन से रिपोर्ट कराना चाहिए? आपको ब्लड ग्रुप टेस्टिंग कराना है, फर्टिलिटी कराना है, जेनेटिक मेडिकल हिस्ट्री जिस तरह से हार्ट अटैक और डायबिटीज़ जुड़े हुए उससे, एचआईवी और ग्रुप तो के रिपोर्ट या थैलेसेमिया। इन रिपोर्ट कराने से यदि हमको पहले से पता चल जाए तो हम उस हिसाब से उसकी पहले से ट्रीटमेंट ले सकते हैं। तो इस बीमार कुछ काफ़ी बीमारी को हम आने वा, आने वाले जनरेशन को रोक सकते हैं, या तो हम आने वाले पार्टनर्स होने वाले पार्टनर्स को भी इस बीमारी होने से रोक सकते हैं। आखिर में मेरा परिचय, मैं doctor Ketan Ranpariya, H I V AIDS specialist. यदि आप मेरे से ऑनलाइन कंसल्टेशन करना चाहते हो तो इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो। हम हर शनिवार और रविवार दोपहर को एक बजे एच I V या एस टी डी से जुड़ा हुआ टॉपिक के साथ वीडियो अपलोड करते हैं। और आखिर में एक चेतावनी, यहाँ पर कही गई बातें आम जानकारी के लिए है। समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। किसी भी जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले H I V specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। Thank you.